हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज हम वीडियो पर Dologel-ct के बारे में बात करते हैं, लेकिन इसके बारे में बात करने से पहले एक बार आपको याद दिला दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम Dologel-ct के बारे में बात करते हैं। यह डॉक्टर रेड्डी द्वारा निर्मित है और इसमें कोलिन सैलिसाइलेट और लिडोकेन शामिल है। Dologel-ct जेल मुंह के छालों, मसूड़ों और दांतों की जलन के कारण होने वाले दर्द और सूजन से राहत दिलाने में मदद करता है। इसे साफ उंगलियों से प्रभावित क्षेत्र पर दिन में तीन से चार बार या फिर डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार लगाना चाहिए। साथ ही अगर कोई इरिटेशन होती है तो इस दवा का इस्तेमाल बंद करना चाहिए। यह जेल दो दवाओं का मिश्रण है और मुंह के छालों का इलाज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही यह अल्सर के दर्द, सूजन, लालिमा और जलन को भी कम करता है। इसे डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में इसका उपयोग करना चाहिए। साथ ही इसे साफ हाथों से केवल मुंह में लगाएं और निर्धारित से अधिक खुराक में इसका इस्तेमाल न करें। और डॉक्टर के बताए अनुसार आमतौर पर यह दवा सुरक्षित है और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। लेकिन अगर फिर भी किसी को एलर्जिक रिएक्शन जैसे खुजली, सूजन, रैशेस का अनुभव होता है तो इसका इस्तेमाल बंद करके डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। यह gel non steroid anti inflammatory नामक दवाओं के एक समूह से संबंध रखता है और यह दर्द और सूजन, लालीपन का कारण बनने वाले रासायनिक मैसेंजर के स्राव को अवरुद्ध करके काम करता है। और यह एक लोकल एनेस्थेटिक है। यह नसों से मस्तिष्क तक दर्द संकेतों को अवरुद्ध करके काम करता है, जिससे दर्द की अनुभूति कम होती है। अगर लक्षण सात दिन से अधिक समय तक बने रहते हैं तो डॉक्टर से ज़रूर परामर्श करना चाहिए। साथ ही ध्यान रहे कि Dologel-ct जेल का इस्तेमाल करने के एक घंटे बाद तक खाने पीने से बचना चाहिए, क्योंकि इस दवा से आपकी निगलने की क्षमता कम हो सकती है।
और Dologel-ct बच्चों पर भी उपयोग के लिए नहीं है। तो फ्रेंड, इस तरह से Dologel-ct यह एनाल्जेसिक और एंटीसेप्टिक नामक दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। इसका उपयोग मुंह के छालों और ओरोफरीनक्स जैसे गले के मध्य भाग की सूजन के उपचार में इसका उपयोग किया जाता है। इसे त्वचा पर दवा को उपयुक्त मात्रा में प्रभावित हिस्से पर लगाना चाहिए और हर चार घंटे के अंदर लगा सकते हैं। साथ ही इसे सात दिन तक इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन हमेशा इस बात का ध्यान रहे कि यह अधिकतर मामलों में दी जाने वाली खुराक है और यह हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है। इसलिए रोग और दवाई देने के तरीके, साथ ही रोगी की आयु और उसका चिकित्सा इतिहास के आधार पर ही इस जेल की खुराक भी अलग हो सकती है। इसलिए डॉक्टर के निर्देशों के अनुसार ही Dologel-ct का इस्तेमाल करना चाहिए। तो फ्रेंड, इस तरह से Dologel-ct जेल की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।